Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए एक खास खबर को लेके। तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो है आपका जे ओ ए नौ सौ उनतालीस पोस्ट कोड के रिगार्डिंग। तो आपको पता है कि ये पेपर भी थोड़ा लीक हो गया था, तो इसमें एसआईटी गठित की गई थी और उन्हें जांच करने के लिए बोला गया था। साथ ही साथ मंडी पुलिस को भी ये काम दिया गया था। तो अब इसमें एक खबर निकल के आ रही है। आप भी इसके बारे में लगातार हमारे से पूछते रहते थे कि क्या इसकी स्टेटस है, क्या रिपोर्ट है, क्या कुछ निकल के आ रहा है इस पर। तो आज हम आपके लिए इसके रिगार्डिंग जानकारी लेके आए हैं। तो आप देख सकते हैं आज के न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ लगी हुई है, हमीरपुर से ये न्यूज़ है। आप देख सकते हैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जेओए भर्ती गड़बड़ी मामले में अब 10 और अभ्यर्थियों को जो उम्मीदवारी है उनकी वो रद्द कर दी गई है। तो आप देख सकते हैं क्यों ये की है रद्द, हम पूरी खबर पढ़ेंगे। जेओए भर्ती गड़बड़ी मामले में मंडी पुलिस ने प्रारंभिक स्टेटस जो रिपोर्ट है वो प्रदेश के कर्मचारी चयन आयोग यानी कि हमीरपुर बोर्ड को सौंप दी है। इस रिपोर्ट में पुलिस ने 10 और अभ्यर्थियों के नाम आयोग को बताए हैं, जिनकी भूमिका लिखित परीक्षा के दौरान संदिग्ध रही है। आयोग ने रिपोर्ट के आधार पर इन 10 अभ्यर्थियों की उम्मीदवारी को रद्द कर दिया गया है। तो इसमें और 10 लोग शामिल पाए गए हैं, ये टोटल अब 12 हो गए हैं। तो इसमें अब देखते हैं क्या कुछ है आगे लिखा हुआ, उसको पढ़ते हैं। उम्मीदवारी रद्द होने की होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या अब 12 पहुंच गई है। आयोग ने इससे पूर्व मंडी जिला के सुंदरनगर और ऊना जिला के परीक्षा केंद्रों में नकल करने वाले दो अभ्यर्थियों की उम्मीदवारी रद्द की थी। रिपोर्ट मिलने के बाद अब जेओए भर्ती मामले में आगामी क्या कार्रवाई करनी है, इस पर आयोग ने मंथन शुरू कर दिया है। दरअसल पोस्ट कोड नौ सौ उनतालीस के तहत जेओए के 300 पद पर भर्ती प्रक्रिया चल रही थी। बीते 24 अप्रैल को इस पदों पर भरने के लिए इन पदों को भरने के लिए प्रदेश भर में लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया था, जिसमें 1.18 लाख अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया था। लेकिन मंडी और मंडी जिला के सुंदरनगर और ऊना के एक परीक्षा केंद्र में नकल के मामले सामने आए थे। निजी संस्थान के स्टाफ पर पेपर लीक करने का मामला आरोप भी लगा था। बीते माह आयोग ने पुलिस अधीक्षक मंडी से इस भर्ती मामले में स्टेटस रिपोर्ट मांगी थी, जो उन्होंने जो कर्मचारी चयन आयोग को इन्होंने दे दी है। इस भर्ती मामले में स्टेटस रिपोर्ट मांगी थी। चयन आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर ने कहा कि रिपोर्ट में 10 अभ्यर्थियों को नकल मामले में संलिप्त पाया गया है। इन सभी की आगामी जो उम्मीदवारी है वो रद्द कर दी गई है। अब आगामी जो इसमें कार्यवाही होनी है वो बैठक में निर्णय लिया जाएगा कि इसमें क्या कुछ होना है। अब इसमें ये 10 टोटल 12 लोग इसमें पाए गए हैं। अब देखते हैं इसमें क्या कुछ होना है, क्योंकि इनमें कुछ अभ्यर्थियों ने ये भी मांग की थी कि इसे रद्द किया जाए क्योंकि ये लीक लीक हुआ है पेपर, और कुछ एक ये भी अभ्यर्थी चाह रहे हैं कि इसमें इसको रद्द ना किया जाए। अब ये जो पूरा फैसला है ये कर्मचारी चयन आयोग ही लेगा कि इसको रद्द करना है या नहीं करना है। फिलहाल ये जो आज तक इसमें फैसला इसलिए नहीं लिया गया है क्योंकि अभी तक जो रिपोर्ट उन्हें नहीं मिली थी। अब ये पुलिस ने रिपोर्ट दे दी है कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर को। अब इसमें जल्द ही आपको ये इसका जो आगामी कदम है वो इसमें बैठक की जाएगी। हो सकता है ये अगले कल ही मंडे को ये बैठक आपको देखने को मिले और उसमें फैसला भी जल्द ही लिया जाएगा। और उसके बाद अगर इसे रद्द ना करने का फैसला लिया जाता है तो आपको एक दो महीने के अंदर इसका रिजल्ट भी जारी।